फ्रेंड्स, mathematical Reasoning का टॉप मोस्ट क्वेश्चन जो एसएससी, upsc, CDS और NTSE के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन को देखते हैं। यदि किसी जगह कुछ लड़के और कुछ कुत्ते हैं, यदि सिरों की कुल संख्या 37 है और पैरों की कुल संख्या 98 है, तो कुल लड़के और कितने कुत्ते हैं बताना है, कितने लड़के हैं और कितने कुत्ते हैं।
क्वेश्चन है।
कैसे सॉल्व करना है, यहाँ लिखेंगे माना कि लड़कों की कुल संख्या x हो गया और कुत्तों की कुल संख्या y हो गया। अब दोनों मिला करके, यानी कुत्ते का भी एक ही सिर होता है और लड़के का भी एक ही सिर होता है, तो x प्लस वाई ये हो जाएगा सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन नहीं सॉरी थर्टी सेवन, सिरों की कुल संख्या थर्टी सेवन है, यहाँ थर्टी सेवन लिखेंगे, ये फर्स्ट इक्वेशन हुआ। उसके बाद है पैरों की कुल संख्या नाइन्टी एट है, तो आप जानते हैं लड़के यानी इंसान है, पैरों की संख्या दो होती है और जानवर कुत्ते हैं यानी कुत्तों की संख्या चार होती है, पैरों की संख्या। तो ये हो जाएगा लड़कों में जो संख्या माने हैं उसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे और जो कुत्ते माने हैं उसमें फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और टोटल कितना हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 98। कैसे सॉल्व करना है, या तो y वाले टर्म को आप इक्वल करें या तो x वालों को, है ना। तो क्या करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन में टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं और तब उसको माइनस करेंगे। तो इसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट में, तो ये हो जाएगा two x plus two y और यहाँ इंटू करेंगे टू सेवन जा फोर्टीन हुआ, कैरी वन हुआ, टू थ्री जा six one seven, seventy four हो गया। और सेकेंड इक्वेशन में कोई चेंजिंग नहीं करना है, ऐसे ही लिख देना है। अब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो साइन चेंज होगा, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस और यहाँ भी प्लस है तो माइनस हो जाएगा। अब कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ टू से माइनस टू कैंसिल हुआ, two minus four minus two y हो गया और ये हो जाएगा seventy four minus ninety eight, ये भी माइनस में ही आएगा, एट माइनस फोर फोर हुआ और नाइन माइनस सेवन टू यानी माइनस ट्वेंटी फोर हुआ। यहाँ देखेंगे निगेटिव का साइन, माइनस का साइन दोनों तरफ है, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे y equal twenty four by two और टू से कट होगा ट्वेंटी फोर ट्वेल्व टाइम्स में। y का वैल्यू कितना आ गया ट्वेल्व। y क्या माने थे, कुत्तों की संख्या, तो इतने कुत्तों की संख्या हो गई, एक आंसर आ गया। अब यहाँ लिखेंगे y का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर फर्स्ट इक्वेशन है x प्लस वाई और इक्वल है थर्टी सेवन, एक्स ऐसे ही रहेगा, वाई का वैल्यू आया है ट्वेल्व, तो यहाँ लिखेंगे ट्वेल्व इक्वल थर्टी सेवन, तो एक्स हो जाएगा thirty seven minus twelve, minus करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन माइनस टू फाइव हुआ, टू माइनस वन टू हुआ, ट्वेंटी फाइव हो गया एक्स का वैल्यू। एक्स क्या माने थे? लड़कों की संख्या। तो ये दो आपके आंसर बनेंगे, ये कुत्तों की संख्या, लड़कों की संख्या। ऑप्शन देख लेते हैं, लड़के पच्चीस हैं और कुत्ते ट्वेल्व है, बारह है, तो ये ऑप्शन नंबर बी बनेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।